श्री राधे राधे। भक्तों, संतों को महान परोपकारी परमार्थी कहा जाता है। जैसे वृक्ष अपने फलों को कभी नहीं खाता, वृक्ष कबों नहीं फल भखें, नदी न संचय नीर। नदियां अपने लिए जल नहीं धारण करती हैं, दूसरों को जल मिले, स्नान करें, पान करें, इसलिए नदी का जल होता है। वृक्ष दूसरों को भूख मिटाने के लिए फल धारण करते हैं। ऐसे ही दूसरों के भला करने के लिए, सबका हित करने के लिए साधु लोग शरीर धारण करते हैं। बिल्कुल ऐसा ही ठीक चरितार्थ होता था राम रतन दास जी महाराज के जीवन में। सदा ही सबका भला करते रहते थे, भजन में तो लगे ही रहते थे, लेकिन स्वभाव बन गया था परहित करने का। और बहुत घटनाएं हुई हैं जीवन में ऐसी। अभी एक मैं आपको सुना रहा हूँ, संवत उन्नीस सौ अट्ठानवे की बात है। अब इस समय चल रहा है दो हज़ार अठहत्तर, मतलब आज से समझ लीजिए अस्सी वर्ष पहले की बात। आषाढ़ बीता, सावन का महीना भी बीता जा रहा था, पानी ठीक से नहीं पड़ा, खेती सब सूख चली, किसानों की आशाएं मुरझा गईं। इस निराशा की काली रात में आशा की एक ही किरण चमक रही थी। उन्हें विश्वास था करह वाले बाबा का। करह वाले बाबा अर्थात Patiya Vale Baba रामरतन दास जी महाराज। पूरा धनेला ग्राम महाराज जी के शरण में पहुंचा और महाराज जी से कहा कि महाराज देखिए, जल वृष्टि न होने से सब किसान मरे जा रहे हैं, क्योंकि खेती तो सब सूख गई, अब पानी नहीं बरसा तो कुछ भी नहीं मिलेगा, अनाज का दाना भी नहीं मिलेगा, खेत में कुछ नहीं होगा। तो महाराज जी ने कहा भैया देवता हवन चाहते हैं, पहले समय में हवन होते थे, समय पानी, पानी बरसता था। महाराज जी ने कहा रामदास से पूछ लो, वो जैसा बताए करो, भगवान सब कृपा करेंगे, हवन करना पड़ेगा। सबने छोटे महाराज जी अर्थात रामदास जी से जा कर के प्रार्थना की। तो उन्होंने कहा सात दिन का अखंड कीर्तन करो, हवन करो, राम जी सब कृपा करेंगे।
लोगों ने निवेदन किया कि पशुओं तक को खाने के लिए चारा नहीं महाराज, सारा दिन उसी के जुगाड़ में बीत जाता है, कीर्तन किस समय करें? हमारे पशु तो भूखे मरेंगे, कीर्तन में हमारा मन कैसे लगेगा? हाँ, पहले कुछ पानी बरस जाए तो हम लोग आपकी आज्ञा का पालन करने को तैयार हैं। इसके लिए हम सब आपको वचन देते हैं कि हम कीर्तन भी करेंगे, भंडारा भी करेंगे। तो महाराज जी ने, छोटे महाराज जी रामदास जी ने कहा कि अच्छा फिर जाओ, राम जी महाराज कृपा करेंगे। और सब लोगों ने अत्यंत श्रद्धा और विश्वास से महाराज जी का चरण स्पर्श किया और अपने गांव की ओर चल पड़े। अभी लोग अपने गांव पहुंचे नहीं थे, मार्ग में ही थे। ये आकाश में एक कोने से उठते हुए एक मेघखंड में आशा की ज्योत सी बिजली चमकी और वे लोग जैसे ही गांव के समीप पहुंचे, गड़गड़ाहट के साथ बादलों ने वर्षा से उनका स्वागत किया। और उस साल उस धनेले ग्राम की इतनी अच्छी फसल हुई कि आसपास कहीं नहीं हुई। श्री महाराज जी का शुभ संकल्प आश्चर्यजनक रूप से सफल हुआ। आसपास के फिर सभी ग्रामों के लोगों ने मिलकर के सात दिन का अखंड कीर्तन किया और यज्ञ का आयोजन किया। बहुत अच्छे विद्वान ब्राह्मणों को बुलाया गया, आचारवान, खान पान में शुद्ध, भक्ति में लगे हुए ब्राह्मणों को एक सौ सैंतीस पंडितों को बुलाया गया। और पंडित श्री चतुर्भुज जी जो बहुत अच्छे माने जाते थे, उनके आचार्यत्व में विष्णु यज्ञ हुआ, रासलीला का आयोजन हुआ, सत्संग की व्यवस्था की गई। गांव वालों ने अत्यंत उत्साह दिखाया। गांव के लोगों ने, सभी गांव, काफी दूर दूर तक के गांवों ने मिल करके सेवा की। यज्ञ में जन श्रद्धा का अपूर्व दर्शन होता था। करह पर सैकड़ों भंडारे हुए, कई यज्ञ हुए, लेकिन ऐसा यज्ञ, ऐसा भंडारा पहले नहीं हुआ। संवत उन्नीस सौ अट्ठानवे की इस यज्ञ में गांव से इतना दूध एकत्र हुआ कि जितना कभी किस, किसी शुभ कार्य में नहीं हुआ। ढाई सौ मन, एक मन का तात्पर्य भक्तों चालीस किलो होता है। ढाई सौ मन दूध नित्य आता, कोई लेने नहीं जाता था, अपने अपने घर से लोग पहुंचाने आते थे। स्वयं अपने अपने घर से लोग दूध ले आते थे। ढाई सौ मन दूध तो रोजाना आता था। और जिन गांवों का दूध होता उन्हीं गांवों के लोग मधुर पदार्थों से सेवा भी करते, खिलाते थे।
और लोगों के हृदय में ऐसी श्रद्धा प्रकट हुई कि सब लोग लग गए सेवा में। और महाराज जी के मंगल मन में मन में, मंगलमय मन में एक विशाल यज्ञ करने की प्रभु प्रेरणा का उदय हुआ और बहुत ही ढंग से हुआ। बरसात तो खूब हुई ही, कीर्तन, सत्संग, यज्ञ, इसका आनंद लोगों को अपार प्राप्त हुआ। बहुत आनंदित हुए लोग और जो अनावृष्टि अर्थात पानी न बरसने का संकट था वो सब दूर हो गया। महाराज जी राम रतन दास जी ऋषि कुल में नहीं पढ़े थे, लेकिन भजन बहुत किए थे, इसीलिए ऋषि विचार का प्रादुर्भाव हुआ। उन्हें किसी लौकिक शिक्षा का अक्षर ज्ञान तो नहीं था, परमहंस वृत्ति में रहे थे, राम नाम के अनन्य जापक थे। वैदिक विधियों की जटिल बातें तो वह नहीं जानते थे, फिर भी ऋषियों की अमर भावना ने उनका हृदय पूर्ण रूप से भरपूर कर रखा था। उनका हृदय भावित था ऋषियों को पवित्र भावना से। भक्तों, उस समय मध्य प्रदेश के उस विकट भूभाग में साक्षरता तो बहुत अल्प थी, लेकिन वेदज्ञ विद्वान बहुत हुए और उनमें आत्मबल, धर्मबल ये भी था। इसलिए संत के चरण में आकर के विद्वान लोग सब ऐसे खींचे पहुंचते थे जैसे चुंबक खींच रहा हो, और महाराज जी के चरणों में श्रद्धा से जब सब विद्वान लोग झुकते थे और कहते थे, महाराज जी हमको आज्ञा करिए, आप जो आज्ञा करेंगे वही हम करेंगे। तो महाराज जी ने उनको समझाया कि निश्चित ही तुम लोगों के हृदय में भगवान की कृपा से सद्बुद्धि जागृत हुई है। तो महाराज जी असाधारण संत थे ना, उनके हृदय में जो महान पवित्र भावना जागृत हुई थी, ऋषि वाली भावना मैंने जो बताया, उसी भावना के परिशोधनार्थ उन्होंने अन्न जल का परित्याग किया और इस संबंध में प्रभु प्रेरणा का साक्षात्कार करने के लिए एकांत में अंतर्मुख हो गए। साधुओं में इसकी प्रतिक्रिया दूसरे रूप में हुई। अन्य संतों ने समझा कि महाराज जी शायद अपना शरीर छोड़ना चाहते हैं, इसीलिए महाराज जी ने इस प्रकार से अन्न जल का त्याग कर दिया है। और महाराज जी चाहते थे कि भगवान प्रत्यक्ष बताएं हमें कि क्या करना चाहिए, और संतों ने समझा कि बाबा अपना शरीर छोड़ना चाहते हैं, इसलिए अन्न जल छोड़ दिया।
तो बड़ी खलबली मची कि बाबा तो शरीर छोड़ देंगे लगता है। और छोटे महाराज जी रामदास जी उस समय वहाँ नहीं थे, तो उनको किसी तरह से पता चला। एक भक्त को भेजा गया जहाँ रामदास जी महाराज थे, उसने वहाँ खबर दी कि बड़े महाराज जी ने सात दिन से कुछ भी अन्न नहीं ग्रहण किया, जल भी नहीं ग्रहण किया, ठाकुर जी का चरणामृत केवल लेते हैं और कुछ नहीं, वो भी बस सुबह शाम। समस्त भक्तजन दुखी हैं, आप शीघ्र चलें। ये समाचार सुनते ही रामदास जी महाराज, जो उस समय छोटे महाराज जी कहे जाते थे, तत्काल वहाँ से चल पड़े जहाँ गए थे। और लश्कर आए, वहाँ से छोटी लाइन के द्वारा बानमोर होते हुए आश्रम कर पहुँच गए। और पूज्य बड़े महाराज जी कोठे के अंदर भीतर से सांकल बंद करके भगवत चिंतन में लगे थे। छोटे महाराज जी उसी कोठे के द्वार पर जा बैठे, सारे दिन बैठे रहे, रात हो गई, किंतु बड़े महाराज जी ने अपनी कोठरी का द्वार नहीं खोला। रात के लगभग तीन बजे हो गए, बड़े महाराज जी अंदर से निकले और छोटे महाराज जी रामदास जी चरणों में व्याकुल होकर गिर पड़े। बड़े महाराज जी उनके मस्तक पर वरद हस्त रखा। लघुशंका करने के लिए गए थे रामरतन दास जी, लौट करके कुल्ला किए। महाराज श्री रामदास जी के नेत्रों से आंसू झड़ रहे थे। बड़े महाराज जी मौन थे, पर उन्होंने कुछ संकेत किया, पर उसका भी प्राय ज्ञात नहीं हो सका। तो रामदास जी महाराज ने प्रार्थना की व्याकुल होकर कि आपका आशय में समझ नहीं आया, सब भक्त दुखी हैं क्योंकि सब समझ रहे हैं कि आप शरीर त्यागना चाहते हैं, आप क्या लीला कर रहे हैं, हमारी समझ में कुछ आ नहीं रहा, सब लोग हमारे पीछे पड़े हैं और वे जानना चाहते हैं कि महाराज जी की क्या इच्छा है, आप स्पष्ट बोल करके हमें आज्ञा प्रदान करें, उसके बाद भले ही मौन धारण कर लेंगे, लेकिन एक बात, एक बार मुझे अपनी बात बताइए, क्या कहना चाहते हैं आप। तब छोटे महाराज जी की प्रार्थना सुन करके पहले सीताराम सीताराम मुख से उच्चारण किया राम रतन दास जी महाराज ने। उसके बाद फिर रामदास जी से बातचीत की। उन्होंने बताया मैं शरीर नहीं छोड़ रहा हूँ, और कहा कि मुझे संकीर्तन भवन में मुस्कराते हुए श्री रामलला के दर्शन हुए हैं, प्रत्यक्ष दर्शन हुए। रामदास मुस्करा रहे थे रामलला जी, और उनकी आज्ञा है कि तुम चार महीने तक स्थान पर ही रहो, कहीं जाना नहीं। और दोनों महात्माओं पूज्य श्री उड़िया बाबा और पूज्य श्री हरि बाबा, इन दोनों लोगों को बुलाओ।
और देवताओं की तुष्टि हेतु यज्ञ करो, हवन कराओ। श्री राम लला इतना आदेश दे करके अंतर्हित हो गए हैं। उसी समय से अन्न जल ग्रहण न करने की प्रेरणा हुई। ये सब सुन करके छोटे महाराज जी ने प्रार्थना की कि यदि आप कुछ प्रसाद ग्रहण करने लगे तो हम आपकी आज्ञा के अनुसार आज से ही कार्य करना शुरू कर देंगे। श्री बड़े महाराज जी ने स्वीकार किया, वे फलाहार ग्रहण करने लगे। अन्न तो नहीं ग्रहण किया, फलाहार ग्रहण किया। और तब श्री रामदास जी बाबा जो उस समय छोटे महाराज जी कहे जाते थे, वो भी फलाहार लेने लगे। और अगहन कृष्ण अमावस्या से ये व्रत आरंभ किया गया। छोटे महाराज जी ने 132 ग्रामों के भक्तों को स्थान पर एकत्र किया और चार महीने का अखंड कीर्तन प्रारंभ किया गया। ये कीर्तन कीर्तन भवन में होने लगा। कीर्तन के साथ क्रम से एक एक महीने के लिए स्थानीय वट वृक्ष की सघन छाया में वाल्मीकि रामायण की कथा, तुलसीकृत रामचरितमानस की कथा, श्री देवी भागवत की कथा और श्री आनंद रामायण की कथा का आयोजन किया गया। इस प्रकार चार महीने तक कथा कीर्तन का अजस्र प्रवाह बहता रहा और इसके साथ ही आधे लोग कीर्तन करते, आधे लोग सेवा कार्य करते। फलतः उन चार महीनों के अंतर्गत ही चार मील लंबी कच्ची सड़क का निर्माण हुआ और पत्थर के टुकड़े भी एकत्र करके सैकड़ों चबूतरे बनवाए गए। दस बीस पचास नहीं, कई सौ चबूतरे बनवाए गए। और महाराज बाबा रामदास जी लगे रहे अपने भक्तों को लेकर इस काम में। बसंत के आरंभ में चैत्र कृष्ण पक्ष में सैकड़ों तंबू छोलदारी शामियाने तन गए। एक दो दस बीस नहीं, सैकड़ों छोलदारी शामियाने ये तन गए चैत्र के कृष्ण पक्ष में, और सैकड़ों पर्ण कुटीरें निर्मित हो गईं। और अब आप सोचिए कितना बड़ा यज्ञ होने के लिए भगवान की कृपा से तैयारी हो रही है। करह का वन प्रदेश संतों, गृहस्थ भक्तों एवं सेवकों से भर गया। महाराज जो आपको मैं सुना रहा हूँ ना, ये हरि बाबा के चरित्र में भी मैंने सुनाया था संक्षेप में, यहाँ आप थोड़ा विस्तार सुन रहे हैं।
करह का वन प्रदेश संतों भक्तों सेवकों से भर गया। पूज्य उड़िया बाबा जी महाराज के पास रामदास बाबा आए, हरि बाबा के पास आए। दोनों लोगों से प्रार्थना किया कि गुरुदेव राम रतन दास जी Patiya Vale Baba आप लोगों का दर्शन चाहते हैं, आप पधारें और यज्ञ विशाल आपके ही स्वागत में तैयार किया जा रहा है, आप रहेंगे तभी यज्ञ होगा। आप लोगों को आने के लिए भगवान का संकेत हुआ है। राम रतन दास जी महाराज Patiya Vale Baba को आपके आने के लिए भगवान का संकेत मिला है, इसलिए आपको लेने के लिए हम आए हैं गुरुदेव की आज्ञा से। तो उड़िया बाबा और हरि बाबा ने स्वीकृति दे दी। और जब उड़िया बाबा हरि बाबा जाने को तैयार हो गए करे, तो श्री अखंडानंद जी सरस्वती, स्वामी कृष्णानंद जी, श्री वेदांत केसरी जी, श्री रघुवर आचार्य जी सिंगड़ा मठ वाले, श्री रामानुज दास जी, श्री रघुनाथ दास जी, मुरैना के श्री तपसी जी महाराज, ये सब और बहुत सारे संतों के पदार्पण से करह की भूमि धन्य हो गई। दुर्लभ दर्शन पाकर के लोगों ने अपने अपने भाग सराहे। महाराज हरि बाबा की जो चरितावली है उसमें ऐसा वर्णन है कि इतना इंतजाम हुआ था कि बाबा रामदास जी कहते थे कि प्यास लगे तो आप लोग घी पीजिए, पानी का खोजते हैं। मतलब घी अपार मात्रा में, और पानी की व्यवस्थाएं जो थी बहुत टैंकर लगे थे। नगर पालिका ग्वालियर के और मुरैना के जगह जगह के सरकारी टैंकर, और नदी से पानी आता था। विविध स्थानों से वेदज्ञ, दार्शनिक, पौराणिक, उपदेशक, याज्ञिक पद विद्वान पधारे। खुश होकर के लोग आ रहे थे कि हम भी अपनी सेवा अर्पित करें। और चैत्र शुक्ल प्रतिपदा से दशमी तक के लिए अभूतपूर्व एवं भव्य समारोह का शुभारंभ किया गया। एक और चार सौ छिहत्तर कर्मकांड कुशल वेदज्ञ ब्राह्मणों ने विष्णु याग का समारंभ किया। छठे हुए महान ब्राह्मण लोग थे जिनको हर प्रकार से पवित्र और श्रेष्ठ समझा जाता था। ऐसे दूर दूर से ब्राह्मण लोग आए थे जो इन संतों का दर्शन करके अपना जीवन सफल करना चाहते थे। वेद मंत्रों के पवित्र उद्घोष से समस्त वनस्थली मुखरित हो उठी। श्रद्धा संपन्न स्त्री पुरुषों का समुदाय यज्ञ मंडप की परिक्रमा करता और सहस्रशः दर्शक, हजारों हजारों दर्शक इस अपूर्व दृश्य से गदगद हो उठते दर्शन करके।
दूसरी ओर रामलीला और रासलीला का आयोजन होता था। इसके अतिरिक्त आगत विद्वानों के प्रवचन होते, कथा होती तथा ललित कीर्तन मधुर ध्वनि होती। मुजफ्फरपुर बिहार से बाबू श्री रामेश्वर सिंह पधारे और उनके साथ श्री राम लीला के स्वरूप थे। उन्हें अलंकृत करके सुंदर सिंहासन पर बिठाते और उनके सम्मुख भाव विभोर होकर वे मिथिला भाषा के ऐसे ललित पद सुनाते कि जन समूह भाव गंगा में ऊब डूब होने लगता। सारा दिन कब बीत गया इसका पता ही नहीं लगता था। अपार जन समूह उमड़ पड़ा था, फिर भी किसी को कोई कष्ट नहीं था। बड़ी सावधानी से सबकी व्यवस्था की गई थी। इस पुण्य कार्य में कर्नल श्री शिवनाथ मिश्र अपने 200 फौजी जवानों के साथ दिन रात सेवा कार्य में लग संलग्न रहते थे। मुरैना, जौरा, लश्कर, मुरार, धौलपुर तथा आगरा से 1200 स्वयंसेवक पहुंचे, जो रात दिन परिश्रम करते थे। दस दिन तक लगातार लगन से सेवा कार्य में अथक परिश्रम किया। सबसे कठिन कार्य था सबकी भोजन व्यवस्था का। ये कार्य पंडित गोकुल प्रसाद सेक्रेटरी, सेठ तोताराम, चतुर्भुज हलवाई आदि सज्जनों को सौंपा गया। इन सभी ने भोजनालय की बड़ी अच्छी व्यवस्था की। ऊंटगिरी वाले नारायण दास ने कोठार भंडार का काम संभाला और खेरागढ़ के पंडित नारायण ने संतों की सेवा में जल पहुंचाने की सेवा बड़ी सावधानी से की। और महाराज, जनता का कितना बड़ा सहयोग था और इन महान पुरुषों का कितना बड़ा सहयोग था कि वहाँ के छोटे छोटे झरने उन्हें पानी पिलाने में असमर्थ थे, फिर भी इसकी पूर्ति लगभग वहाँ से डेढ़ मील की दूरी पर बहने वाली नदी से की गई। और इस कार्य के लिए आगरा के राम बाबू सेठ ने जल लाने के लिए अपने ट्रक दिए, इंजन दिया, जिनके द्वारा नदी से पानी भरा जाता था। इसके अतिरिक्त भी बहुत सेवा की, बहुत सेवाएं थी। लश्कर म्यूनिसिपल बोर्ड ने जल के लिए दो ट्रक दिए, जिनसे दस दिन तक जल लाने में बड़ी सुविधा रही। इस प्रकार की विष्णु याग की यमुना और भजन कीर्तनों की गंगा और प्रवचनों की सरस्वती ने मिलकर करह की वनस्थली में तीर्थराज प्रयाग की त्रिवेणी का दृश्य उपस्थित कर दिया। जंगल में इतनी सारी व्यवस्था हुई और दस दिन तक इसके पावन पर्व में कोटि कोटि जनता ने स्नान किया।
हरि बाबा, उड़िया बाबा सिद्ध पुरुषों और Patiya Vale Baba जैसे सिद्ध पुरुषों के सम्मुख ये बाबा रामदास के प्रयत्न से इतनी सारी व्यवस्था ठाकुर जी कृपा से हो रही थी। और समारोह की समाप्ति के दिन आसपास के डेढ़ लाख से भी ज़्यादा लोगों ने भोजन किया। ऐसा अद्भुत भोज इसके पहले कभी नहीं हुआ था। बड़े-बड़े जनप्रिय संत आए थे, उनके लिए ये दृश्य बिल्कुल नया था। और सामान्य जनता तो श्रद्धा से अभिभूत थी, उसकी दृष्टि में स्पष्ट ये सब पूज्य बड़े महाराज जी अर्थात Patiya Vale Baba का ही चमत्कार सब लोग मानते थे, क्योंकि उनको भगवान साक्षात राम जी ने दर्शन देकर मुस्करा करके आज्ञा किया था और उसी आज्ञा के अनुसार ये सारी दिव्य व्यवस्थाएं संपन्न हो रही थी। भक्तों, बात ही ऐसी थी। और महाराज भगवान की इच्छा और सिद्ध संतों की इच्छा तो क्यों नहीं सफल हो कार्यक्रम। इसी समारोह में करह पर श्री विजय राघव सरकार की प्रतिष्ठा की गई। अनेक शुभारंभों का शुभ संकल्प किया गया। कई भक्तों ने दिन रात अनवरत लगकर तन मन धन से सेवा की, समर्पित हो गए थे लोग सेवा में। यज्ञ में अब आपको अनुमान करना समझ में आना जरा मुश्किल है। अब ये बात 80 साल पहले की है। उस समय ढाई लाख रुपया खर्च हुआ था। अब इस समझ में तो आना मुश्किल है कि कितने करोड़ रुपए होते होंगे, लेकिन लगता है कि सैकड़ों करोड़ रुपए होंगे, हुए होंगे खर्च। ढाई लाख रुपए उस समय खर्च हुए थे। अब आप उसमें हजार गुना तो कर ही दीजिए, चांदी के रुपये मान लीजिए ढाई लाख, उसी हिसाब से कर लीजिए अनुमान। ढाई लाख रुपए उस जमाने में, 80 साल पहले की बात है। तो यज्ञ में जो कुछ चढ़ावा चढ़ा उसे संतों की विदाई में, ब्राह्मणों की दक्षिणा में, निर्धन कन्याओं के विवाह में, दीन दीनहीनों की सेवा में लगाया गया। कुछ बचा तो उसे मंदिर निर्माण आदि में लगाया गया। भक्तों, Patiya Vale Baba के पास पहले भी एक पैसा नहीं था और बाद में भी एक पैसा नहीं बचा के रखा, सब खर्च कर दिया। और उत्सव के मध्य चैत्र शुक्ल पंचमी की बात है, भगवान की आरती हुई, स्तुति हुई। जैसे ही कीर्तन आरंभ हुआ, आरती में खड़ी हजारों माताएं नृत्य करने लगी।
महाराज जी अपने आसन पटिया पर विराजमान थे। ये दृश्य को देखा तो उनका हृदय एक अपूर्व श्रद्धा से, अद्भुत भाव से भर गया। उन्हें लगा कि नृत्य करती हुई माताएं साधारण स्त्रियां नहीं हैं, इनमें जगत जननी भगवती का आवेश है, भावावेश है। आनंदातिरेक से नृत्य करती हुई उन माताओं के मध्य में एक दिव्य कन्या नृत्य कर रही थी, जो बाबा देख रहे थे। और भी सिद्ध पुरुषों ने दर्शन किया उस कन्या का, दिव्य कन्या का। लगता था कि सभी माताएं उसी दिव्य कन्या की प्रेरणा से थिरक रही थी और दो घंटे तक लगातार नृत्य करती रही माताएं। किसी को समझ में नहीं आ रहा था कि शक्ति कहाँ से प्रकट हुई। और विचित्र आनंद में महाराज जी दो घंटे तक डूबे रहे। उनकी दृष्टि में सब भगवती महामाया का खेल था। और फिर माता ने स्वप्न भी दिया, दुर्गा माता ने। दुर्गा माता बहुत प्रसन्न थी स्वप्न में, बहुत बहुत ज़्यादा प्रसन्न थी। और बाबा को दर्शन दे करके कहा कि आज मैं ही अनेक रूप में आई थी तुम्हारे यज्ञ में, क्योंकि इतने महान महान संत पुरुष आए, भगवान के भक्त आए, इसलिए उनका दर्शन करने के लिए मैं आई थी। भक्तों, ये यज्ञ इतना था विस्तृत कि उसका वर्णन संभव नहीं है। ये किंचित प्रयास किया गया, जो भी ठाकुर जी ने कहलवाया सुनाया गया आपको। और आगे की बातें मैं आपको फिर सुनाऊंगा। आज महाराज जी के चरणों में प्रणाम करके यहीं विराम दे रहा हूँ। श्री राधे राधे, जय श्री राधे राधे।